सीयो केंड से आमद्योबिंदी की अध्यक्सा में केंड थाने पर थाना समधान दिवस का आयोजन किया गया है जिसके संबंद में सीयो केंड से आमद्योबिंदी नहीं बताया कि केंड थाने में थाना समधान दिवस का आयोजन किया गया है जिसके बाद आगे की कारवाई की जाएगी उन्होंने कहा कि थाना समधान दिवस काफी कारवर साबित हो रहा है दोनों पक्षों के सहीयोग से अधिकतर विवादों का निस्तारण कर दिया जाता है लेकिन जो कोड के मामले रहते हैं उसमें समय लगता है उनको बताया जाता ह है कि यह मामले कोड से ही निस्तारण होंगे इस औसर पर केंट थाना प्रभारी शेशिबूशन राय सहित अन्य पुलिसकर में मौजूद रहें इस समध में गुरिकपूर नियूस से बात करते हुए इस्यो केंट श्यामदियो बिन ने कहा जहां परादा बमकादा पर नियूस रहें लिए जाए प्लोरों में जएसे जेशने थानी थी और नना थी ऊपके मूब आंके गाड़ी चला रहते एक और इस्ता ब्रैटे न शाहने से और इन लोग में जब गाडियों वेट आया तो बच्चो को माना इस्तार नहीं जाथि अब करता दो तो तुमरी मान को पार में भुषके के बार जेके कोई कुछ नहीं करता है भाँ वहां से फोला लगाया ते तो समुला पिंट सामा अचि को समाऊ तो समाश थो महिनीं पहलना मैं ते जटेश्वेद स्कूले लाइशा जासब कि एक शूरा भाँ नहीं थे आप भाज कुर्ण तोहांट तोड़ा बाद में जाल काड़ी कोई बच्चे चले फड़ी आये हैं सब किसी कोई सुनवाई नहीं कि कोई अशरी में प्रिक्षा कि अगए ना उसके थाना देश केले लिफना ना है नहीं जाएगी तुनके की सावाशना के न सम्दाना किया गया है जिसमें में मुझोड़ू थाना प्रवारी है राजस्ट की टीम है जिसमें कुल। चार प्रकरण अभी तक आये हैं जो चारों प्रकरण रास्ता मकान जमीन दुकान विवास से संबंदित हैं जिसमें राजस और पुलिस की टीम गठित की गई है और मौके पर जाकर यह लोग जहां चाख्या उपलब्द कराएंगे उसके अंसार अग्रिम करवाई कि जाएगी ठाना दिवस चुकि राजस की टीम भी रहती है और पुलिस की टीम रहती है जो सामान मामले रहते हैं आपसी सामती से सुल्जाने वाले वो तो ततकाल हो जाते हैं लेकिन जो क्रिटिकल मामले रहते हैं जिसे कोई कोट में चल ला है यान मामले है तो उसमें टाइम लगता ह थानत समाधान दिवस कारगर तो है